दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप भी अपने health id card me naam, जन्म तिथि, PHR Address या मोबाइल नंबर इनमें से किसी को भी चेंज करना चाहते हैं तो आप किस तरह से कर सकते हैं। कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर टाइप करना है N D H M dot G O V dot in. Type करने के बाद सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद सबसे ऊपर वाले वेबसाइट एन डी एच एम पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही इस वेबसाइट का इंटरफेस आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। उसके बाद नीचे की तरफ आना है, क्रिएट हेल्थ आईडी पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको थ्री लाइन दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हेल्थ आईडी नंबर और PHR Address, इन दोनों में से किसी को यहाँ पर फिल कर लेना है। हेल्थ आईडी नंबर और PHR Address आपको health id card पर मिल जाए। पर मैं अपना PHR Address फिल कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर ईयर ऑफ बर्थ फिल कर लेना है, तो यहाँ पर मैं अपना भी ईयर ऑफ बर्थ फिल कर लेता हूँ। उसके बाद I am not a robot पर क्लिक करना है। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से I am not a robot पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, login by mobile OTP, login by password. अगर आप ओटीपी के ज़रिए लॉगिन करना चाहते हैं तो लॉगिन बाय मोबाइल ओटीपी पर क्लिक करना है। अगर आप पासवर्ड के ज़रिए लॉगिन करना चाहते हैं तो लॉगिन बाय पासवर्ड पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं लॉगिन बाय पासवर्ड पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड फिल कर देना है। यहाँ पर यहाँ पर आपको वही पासवर्ड फिल करना है जो आप health id card बनाते समय पासवर्ड बनाए थे। पासवर्ड फिल करने के बाद लॉगिन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर आपका प्रोफाइल आ जाएगा। उसके बाद माय अकाउंट पर क्लिक करना है। उसके बाद एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ से आप अपना नाम चेंज कर सकते हैं, यहाँ से Date of Birth change कर सकते हैं, यहाँ से आप PHR Address change कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ से आप ईमेल आईडी भी चेंज कर सकते हैं। अगर आपका एड्रेस गलत है तो दोस्तों यहाँ से आप एड्रेस को भी चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के बाद दोस्तों आपको सबमिट पर क्लिक कर देना। सबमिट पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके health id card me change हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप अपने health id card me mobile number change करना चाहते हैं तो आपको बैक आना है। उसके बाद फिर से माय अकाउंट पर क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा अपडेट मोबाइल नंबर, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर अपना न्यू मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। इंटर करने के बाद गेट ओटीपी पर क्लिक कर देना। गेट ओटीपी पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी को फिल करने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देना। सबमिट पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके health id card me mobile number change हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने health id card me naam, जन्म तिथि, PHR address, mobile number change कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक।